पडोस की बुवा जी कह रही थी उनकी नजर में एक लड़के का रिष्टा है कनेडा विज ओ अगले हफते पिंड आ रहे ने सोनी दे लई मैंनू ओ लड़का चंगा लगदा है अच्छा कनेडा विज है लड़का फिर तो जरूर अच्छा ही होगा हमारी सोनी कितनी भाग्यवान है भुवा को बोलो हम तयार है सोनी कॉलिज से पढ़कर वापिस आती है सोनी तेरे लिए एक खुश कबरी है भुवा जी ने तेरे लिए एक सोना मुंडा देखा है मेरे लिए मा मेरी बढ़ाए के वे दो साल बाकी है ओ, कोई नी सोनी पड़ के क्या करना है तुने एक कनेडा जाना है, उदर वैसे ही सब अच्छा है कनेडा? इत्ती दूर ओ, दूर क्या है? तु हवाई जहाज में बैट कर जाएगी शान से पता नहीं उदर क्या करूंगी? करना क्या है? अपना घर संभालना, बच्चे पालना, होर की और कनेड़ा में एश से रहना अमर्दीप अपनी मा और भुवाजी के साथ सोनी के घर पर जाता है अमर्दीप कनेड़ा से आया है, उधर इनका तीन मंजिला बंगला है, दो गाणिया है, बहुत वदिया इंगलिश बोलता है, ये लोग वहाँ पर बहुत सुखी है अमर्दीप, कनेड़ा में क्या करते हो? जी, हमारा अपना बिजनस है ब्राम्टिन में, हमारा बेटा उधर चार लाख इंडियन रुपे कमाता है जी, आप लोगों से मिलकर बड़ी खुशी हुई, सोनी किद्धर है, उसको तो बुलाओ सच्रीकाल जी सच्रीकाल जी, सच्रीकाल सोनी और अमर दीप एक दूसरे को देखते हैं, और एक दूसरे को पसंद करते हैं माता पिता शादी की तारिख पक्की कर देते हैं, और सोनी शादी के बाद ब्रैम्टन, कैनेडा चली जाती है अमर दीपकी कनेडा में एक दुकान है और वो रोज रात को पी के घर प्याता है वो हर रोज किसी ना किसी छोटी मोटी बात पर सोनी को मारता पीड़ता है सोनी अपनी मा से फोन पर बात करती है मा ये बहुत मारते हैं कनेडा में भी लाइफ नर्क बनी होई है कोई नई बेटा ये सारे मर्द ऐसे ही होते हैं बच्चे हो जाएंगे तो सब ठीक हो जाएगा सोहनी गर्बवती होती है जिसके बाद उसे एक बेटी होती है अमर दीप का सोहनी को मारना पीटना और शराब पीना जारी रहता है वो उसे किसी ना किसी बात पर मारता पीटता रहता है अगले साल सोही फिर से गर्बती हो जाती है वो डॉक्टर के पास जाती है और अल्टरा साउंट करवाती है अल्टरा साउंट करवाया? नर्स क्या रही थी, इस बार भी लड़की है बेटा फिर लड़की इसका कोई फायदा नहीं चल डॉक्टर के पास चल कर सफाई कराते हैं क्या कनेडा में भी ऐसा होता है क्या मतलब कनेडा में लड़की लड़की नहीं होती क्या एक लड़की है न अब लड़का ही होना चाहिए तुने देखा है अमरदीप का गुसा कितना तेज है? अगर मुंडा हो जाएगा तो ठीक हो जाएगा वैसे भी लड़की होने का फाइदा ही क्या है? लड़का होगो तो इज़त तो होगी? क्या प्राम्टम, क्या भटिंडा? लड़की की जिन्दगी तो नर्ख ही होती है, मार खाना और काम करना सोहनी क्लिनिक जाती है और अपना गर्फ बात करवाती है वापिस आने के बाद उसके पती का उसे मारना पीटना उसी तरह से जारी रहता है क्या सोहनी की जिंदगी में इंडिया और कैनेडा में कोई फर्क है? सोहनी की जिंदगी में कोई फर्क नहीं है बदलाव लाने के लिए जरूरी है कि हम लड़के और लड़की में भेखव ना रखें और उनको बराबर का मौका दे